Hey guys, welcome back. तो हम पढ़ रहे थे अपना C course. अपनी c playlist को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर ये अपनी c playlist को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और ये वीडियो है हमारी 24 tutorial। अब तक ये सारी वीडियोस आपने नहीं देखी तो देख लेना, ठीक है। आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि exit statement या फंक्शन क्या होता है। लास्ट वीडियो में हमने बात कर ली थी कंटिन्यू की, अब बात करेंगे एग्जिट क्या होता है, ठीक है। चलो मैं दिखा देता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने turbo C++ को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर इसे ओपन कर लेते हैं। पहले ओपन हो गया। अब मैंने इस ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए एक प्रोग्राम ऑलरेडी बना कर रखा है, आप देख लीजिए C tutorials using turbo C plus plus exit statement 24 tutorial। इतना तो आपको पता है, कुछ चीज़ें जो नहीं दिख रही हैं वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ जो आपको पता है, एग्जिट फंक्शन को यूज़ करने के लिए असल में ये एक तरीके का फंक्शन टाइप है, ठीक है। तो इसको यूज़ करने के लिए आपको इस लाइब्रेरी को सबसे पहले इंपोर्ट करना होगा, इंक्लूड करना होगा। Include S T D lib dot H को अगर आप इंक्लूड करेंगे उसके बाद उस लाइब्रेरी को आप यूज, मतलब उस फंक्शन को आप यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि ये इसी लाइब्रेरी का पार्ट है, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक फंक्शन यूज़, ये एक प्रोग्राम बनाया है, उस प्रोग्राम को देख लीजिए क्या है। अगर मैं अब बनाता आपके सामने तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता और छोटी सी चीज़ को बताने के लिए काफ़ी लंबी वीडियो हो जाने वाली थी। मैं थोड़ा समझा दूंगा ताकि आपको समझ आ जाएगा, इतना मैं आपको पढ़ा चुका हूँ ताकि आप समझ सको, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक आपका वेरिएबल बनाया, इंट आई, मतलब आई इक्वल टू वन कर दिया, ठीक है। और उसके अलावा एक वेरिएबल बनाया सी एच नाम से। यहाँ पर मैंने सी एच की मदद से यहाँ ये चॉइस, यहाँ पर इसे चॉइस सेलेक्ट करवाई है सी एच की 1, 2 या 3 या 4, मतलब एक तरीके की मेन्यू है, momos, burger, dosa, break, exit, ठीक है। अगर मुझे ब्रेक करना है तो 4 दबाना होगा, अगर एग्जिट करना है तो 5 दबाना होगा। दोनों में डिफरेंस क्या है देखकर मालूम पड़ जाएगा आपको, थोड़ा सा पेशेंस रखिए बस। मैंने यहाँ पर एक लूप चलाया है, while i equal to equal to one, i equal to equal to one, मतलब ये लूप तभी चलेगा जब आई की वैल्यू 1 होगी, और आई की वैल्यू कितनी है 1। और इस पूरे, इस यहाँ पर इस पूरे में, इस पूरे में मैंने आई की वैल्यू कहीं पर भी अपडेट नहीं करी है इस पूरे में, ठीक है। आई की वैल्यू अपडेट नहीं करी है, इसका मतलब क्या है, ये एक इन्फाइनाइट लूप है और इस लूप को सिर्फ अंदर से ही यूज़ किया जा सकता है, अंदर से ही मतलब एग्जिट किया जा सकता है। तो मैं आपको बता दूंगा ब्रेक और एग्जिट में क्या डिफरेंस है, यहाँ पर आपको देखकर समझ आ जाएगा। नीचे की तरफ चलते हैं, यहाँ तक कुछ नहीं हुआ है, सिंपल मैंने सी एच नाम का एक वेरिएबल लिया है, उस वेरिएबल के अंदर 1, 2 या 3 या 4 को, 4 या 5 को इंसर्ट कराया है। और इंसर्ट कराने के बाद में इफ स्टेटमेंट लगाया है, अगर जो इनपुट है वन हो, टू हो या थ्री हो, थ्री से छोटा या थ्री के इक्वल हो, तब हम क्या देंगे, यू हैव सेलेक्टेड, जो भी ऑप्शन उसे सेलेक्ट करा है, जो भी ऑप्शन उसे सेलेक्ट करा है उसका नाम लिखा देंगे। और उसके बाद में C H equal to equal to four हो तो इसका मतलब ब्रेक है। पहले तो बता देंगे कि उसने फोर्थ ऑप्शन चूज किया है और फोर्थ ऑप्शन चूज करने के बाद में यहाँ पर ब्रेक दबा देंगे। आपको पता है ब्रेक क्या करता है, ब्रेक क्या करता है, ब्रेक चलते ही सीधे जो लूप है उससे बाहर निकाल लेता है। और लूप का ब्रैकेट है कहाँ तक, यहाँ तक, ये वाला, ये वाला, ये वाला आपका लूप का ब्रैकेट है। तो जैसे ही ये यहाँ पर होगा तो क्या होने वाला है, ये सीधे यहाँ पर प्रिंट करेगा आउट ऑफ द लूप, ठीक है। बट जैसे ही ब्रेक दबेगा, दोनों में क्या डिफरेंस है मैं बता देता हूँ। जैसे ही ब्रेक दबेगा, मतलब जैसे ही यहाँ पर इसने प्रेस किया फाइव, सॉरी एग्जिट, जैसे ही इसने प्रेस किया एग्जिट, एग्जिट का कौन सा पॉइंट नंबर है, फाइव, तो मतलब जैसे ही वैल्यू फाइव के इक्वल होगी, ये जैसे ही ये वैल्यू फाइव के इक्वल होगी, फाइव के इक्वल होते ही हमारा ये ब्लॉक चल जाएगा, ये वाला ब्लॉक देखो दिखा देता हूँ, ये वाला ब्लॉक चल जाएगा। और जैसे ही ब्लॉक चलेगा हमारा exit bracket zero semicolon run कर जाएगा। अब ये ब्रैकेट जीरो क्या है, असल में एक तरीके का फंक्शन है और ब्रैकेट के अंदर कुछ भी इंटीजर चलता है, चाहे जीरो डाल लो चाहे वन डाल लो, कोई दिक्कत नहीं होगी, चाहे टेन डाल लो, ठीक है, ठीक, कुछ भी डाल सकते हो, जीरो वन टू, बस एक इंटीजर डालना है, ठीक है, ठीक। अब क्या होगा, जैसे ही एग्जिट रन करेगा, एग्जिट जैसे ही रन करेगा तो ये क्या करेगा, सीधे कर्सर को फेंकेगा कहाँ पर, गेट सी एच के भी बाहर, यहाँ पर। तो मतलब जो ब्लैक स्क्रीन आती है वो ब्लैक स्क्रीन अपने आप बंद हो जाएगी, मुझे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कंटिन्यू में क्या कर रहा था, सिर्फ लूप के बाहर फेंक रहा था यहाँ पर, बट एग्जिट क्या करेगा, सीधे हमें यहाँ पर फेंक देगा, यहाँ पर मैं दिखाऊं कहाँ पर, सी एच के भी ब्रैकेट के बाहर, यहाँ पर इस जगह फेंक देगा, यहाँ पर ये, ठीक है। जितना समझ आया ठीक है, मैं रन करके दिखा देता हूँ। सिंपल सा प्रोग्राम है, कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। रन करता हूँ देखो, ठीक है। अगर हमने वन दबाया तो मोमोज लिखा हुआ आया, you have selected option one, और, और उसके बाद में आपके मेन्यू वापस लिखी हुई आ गई। दोबारा से पूछ लिया, टू दबाया तो you have selected option two की मैंने दूसरा ऑप्शन दबाया है, थ्री दबाया तो थ्री के लिए आ जाएगा। और जैसे ही फोर दबाऊंगा, फोर दबाते ही क्या होगा ये देखो, फोर दबाते ही लिखा हुआ आएगा आउट ऑफ द लूप. उससे पहले लिखा हुआ you have selected option four, you have selected option four out of the loop, मतलब लूप को हमने कैंसिल कर दिया। जो लूप कौन सा था, फोर लूप, वो कैंसिल हो गया है, ठीक है। बट हम बात कर रहे हैं एग्जिट के बारे में, तो एग्जिट के लिए हम क्या करेंगे, देखो जैसे ही मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वन दबाया, टू दबाया, थ्री दबाया, फोर दबाया, ये आउट हो गया फिर से, सॉरी फोर नहीं दबाना, ठीक है, वन टू थ्री।
ठीक काम कर रहा है। अब जैसे ही फाइव दूंगा ब्लैक स्क्रीन बंद हो जाएगी। एंटर प्रेस कर रहा हूँ, देखो बंद हो गई। बस यही है Exit Statement, एग्जिट फंक्शन। इसके अंदर क्या होगा, ये डायरेक्टली आपके प्रोग्राम को बंद कर देता है और कुछ नहीं है। ए, ये playlist आपने नहीं एक्सेस करी तो कर लेना, प्रमोशन कर रहा हूँ और कुछ नहीं, कर लो ना, क्या दिक्कत है। अगर आपको पसंद आ रही है तो कर लीजिए, अगर आपको चैनल पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इस तरह का कंटेंट मिलता रहेगा। उसके अलावा दोस्तों को सजेस्ट कीजिए कि कितनी बढ़िया playlist चल रही है, सी की है, सी प्लस प्लस की है, ठीक है। फिर मिलेंगे, बाय।